Subscribe करिए भारत का best body building channel Bodybuilding Insider. तो दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसे बॉडी बिल्डर के बारे में बताने वाला हूं जो कि बिल्कुल ronnie coleman जैसे दिखते हैं। अब मैं उनकी शक्ल के बारे में बात नहीं कर रहा, मैं उनकी पूरी फिजिक के बारे में बात कर रहा हूं। तो जैसे आप लोग जानते हो कि ronnie coleman एक बहुत ही बड़े बॉडी बिल्डर हैं, eight time Mr Olympia Ronnie Coleman, और सिर्फ वो साइज से बड़े नहीं है, उनकी अकम्प्लिशमेंट्स भी बहुत ही बड़ी हैं। जिस बॉडी बिल्डर के बारे में आज मैं आपको बताने वाला हूँ वो अकम्प्लिशमेंट्स के बारे में तो नहीं, पर फिजिक के मामले में बहुत ही ज़्यादा सिमिलर दिखते हैं ronnie coleman से। और खास बात यह है दोस्तों कि ये Mr. Olympia के अंदर भी कम्पीट कर चुके हैं। एंड एक और खास बात यह है कि ये इस जनरेशन के बॉडी बिल्डर नहीं है, ये ronnie coleman के टाइम के बॉडी बिल्डर हैं और इनका नाम है orville burke. अगर मैं आपको इनके बारे में थोड़ी बहुत जानकारी दूं तो ये जमाइकन बॉर्न बॉडी बिल्डर हैं और ये पाँच फुट दस, टू हंड्रेड एंड फिफ्टी पाउंड्स के हैं। एंड इनका जो साइज है वो इनॉर्मस है। इनकी back one of the most widest है एंड ये one of the most widest body builder के नाम से जाने जाते हैं। तो जो इनका प्रो डेब्यू हुआ था वो 1999 के अंदर हुआ था, एज 36 के अंदर, और इन्होंने Mr. Olympia के अंदर टॉप 10 फिनिशिंग करी थी और ये छठे नंबर पर आए थे 2001 के Mr. Olympia के अंदर। पर फ्रेंड्स, उसके बाद कुछ ऐसा हो गया इनके साथ जिसकी वजह से इनको बॉडी बिल्डिंग छोड़नी पड़ गई थी। इनको एल्बो की सर्जरी करानी पड़ी थी दोस्तों। इनको एल्बो की इंजरी हो गई थी इस वजह से कि वो हैवी लिफ्ट नहीं कर पाते थे। सर्जरी के बाद उनका हार्ट भी फेल हो गया था, इसकी वजह से वो कोमा में चले गए थे। तो फ्रेंड्स, इनका जो बॉडी बिल्डिंग करियर था वो ज़्यादा देर तक नहीं टिक पाया था। बट अनफॉर्चुनेटली दोस्तों, इनको बॉडी बिल्डिंग छोड़नी पड़ गई थी इस कारण। पर इन्होंने बहुत कुछ अकम्प्लिश किया, जैसे कि इन्होंने one of the most widest physique बनाई थी जिसके अंदर की इमेंस मस्कुलैरिटी थी और वैस्कुलैरिटी थी। इनका जो इनक्रेडिबल विथ है वो हमेशा one of the most widest body builder के नाम से ये जाने जाएंगे। और इनका जो नेचर है दोस्तों, सुनने में आया कि ये बहुत ज़्यादा जेनरस बॉडी बिल्डर थे, तो इसलिए दोस्तों हम लोग इनको नहीं भूलने वाले। तो फ्रेंड्स, एंड के अंदर मैं आप लोगों को एक मैसेज देना चाहता हूँ। जैसा कि आप लोग जानते हो कि जो ronnie coleman है वो आठ बारी Mr. Olympia चैंपियन है। उन्होंने क्या कुछ नहीं अकम्प्लिश किया है बॉडी बिल्डिंग के अंदर, ना जाने उन्होंने कितने सारे बॉडी बिल्डिंग टाइटल्स जीते हैं। हर कोई उनको जानता है, वो बहुत ही फेमस बॉडी बिल्डर है पूरी दुनिया के अंदर। पर फ्रेंड्स, एक तरफ ronnie coleman है और दूसरी तरफ है हमारे orville burke, जिनको ज्यादा लोग नहीं जानते। उन्होंने इतना कुछ अकम्प्लिश नहीं कर पाए, हालांकि उनकी फिजिक काफी ज्यादा सिमिलर है ronnie coleman से, पर लोगों के मुताबिक वो इतना कुछ नहीं अकम्प्लिश कर पाए। पर दोस्तों, इससे फर्क नहीं पड़ता कि आप लोगों ने कितना कुछ अकम्प्लिश कर लिया है। अगर आप लोग अंदर से एक अच्छे इंसान नहीं हो, अगर आपका दिल साफ नहीं है, तो आपको कोई भी याद नहीं रखेगा। ronnie coleman ने अकम्प्लिश भी किया और वो एक बहुत ही अच्छे इंसान है, इसलिए उनको बहुत लोग याद रखते हैं। और जो orville burke है वो इतना कुछ अकम्प्लिश नहीं कर पाए, पर उनका जो दिल है वो काफ़ी ज़्यादा साफ था और एक बहुत ही बढ़िया बॉडी बिल्डर थे लोगों के मुताबिक। पर दोस्तों, इसलिए अगर आप लोग भी अंदर से एक अच्छे इंसान हो और आपका दिल साफ है तो आपको हर कोई याद रखेगा। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वाली वीडियो पसंद है तो इस वीडियो को बहुत ही बड़ा लाइक they दीजिए, सब्सक्राइब करिए भारत का best body building channel. And मैं आपको मिलता हूँ अगली वीडियो के अंदर। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Till then take care and bye.